हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। EMRS यानी कि Eklavya model residential school की नोटिफिकेशन आ चुकी है चार हज़ार छियानवे पदों की। एक्चुअली फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स टीचरों की रिक्रूटमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी पीजीटी और प्रिंसिपल पोस्ट के लिए। जल्द ही हो सकता है कि ये टीजीटी के लिए अलग से रिक्रूटमेंट निकाले, but as of now there is a no recruitment in TGT section. तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जो पीजीटी के लिए रिक्रूटमेंट को अनाउंस किया गया है ना, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। उससे पहले आपसे एक सवाल पूछूंगा जिसका जवाब आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हो, नरेंद्र मोदी जो हाल में ही यूएस के दौरे पे गए थे, उन्होंने जो बाइडन और उनकी पत्नी को एक बहुत ही कीमती हीरा दिया था। आपको पता होना चाहिए ये हीरा नेचुरल नहीं था बल्कि एक लेबोरेटरी में इसे बनाया गया था। आपको बताना है कि किस राज्य के लेबोरेटरी में इसे तैयार किया गया था। क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे इंग्लिश में रहा, हिंदी में मैंने आपको इसका जो है अनुवाद करके बता दिया। नीचे कमेंट करके इसका आंसर आप लोग दीजिएगा। फिलहाल आगे देखते हैं, Eklavya model residential school के लिए पीजीटी का सिलेबस क्या रहेगा उसके ऊपर एक अलग से वीडियो आ जाएगी। आपको नीचे कमेंट करके ना आप किस पोस्ट के लिए, किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करने जा रहे हो वो ज़रूर आप बताएं, ताकि मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो उस सब्जेक्ट के ऊपर मैं बना सकूं। अब बात करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की। तो देखिए as of now previous year question paper की अगर बात की जाए ना तो आपको EMRS exam के बारे में बता दूं, ये सिर्फ और सिर्फ कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे चलने वाली संस्था थी, जहाँ पे मैन पावर को, यानी कि अब देखिए मैन पावर होने का मतलब जेंडर बायसनेस नहीं मैं दिखाना चाहता हूँ। मैन पावर का मतलब होता है कि स्कूल में जो शिक्षक या शिक्षिका काम कर रही थी वो सारे कॉन्ट्रैक्चुअल यानी कि संविदा पर आधारित थी, कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी थी और बार बार एक्सटेंड करके उनके सर्विस को लिया जाता था। फिलहाल अब भी वही चल रहा है, ऐसा आप समझ लो, अब भी वही चलेगा और आगे भी ये जो है प्रक्रिया चलते रहेगी। सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर रिक्रूटमेंट आई हुई है पीजीटी और प्रिंसिपल को ऐड करके। तो ऐसे में हम लोग actually previous year question paper कहाँ से एक्सपेक्ट कर पाओगे आप, प्रिंसिपल के लिए हो चाहे वो पीजीटी के लिए हो, जब एग्जाम एक बार लिया ही नहीं गया है तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लोगे कहाँ से। तो इसका एक सीधा सा और सिंपल सा जो है सॉल्यूशन है मेरे पास। आप केंद्रीय विद्यालय संगठन के जो भी पेपर अभी तक हुए हैं, चाहे वो प्रिंसिपल का हो या फिर आपके PGT English, Hindi, economics, Sanskrit, geography या किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का हो, वो आप देख सकते हो। केंद्रीय विद्यालय संगठन, मैं आपको एक एक करके सारे संस्थान के नाम गिना देता हूँ। नवोदय विद्यालय संगठन काम आपका बनेगा, और तीसरा है डी ट्रिपल एस बी, देखिए ये भी सारे सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। अगला जो है वो atomic energy education society A double E S की बात हो रही है। तो ये चार संस्थान ने जब जब भी एग्जाम लिए हैं, इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जितने भी बन पाएंगे As much as I can आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। देखिए सीधी सीधी बात है, इन पेपर को अगर आप कर लेते हो, पिछले दस साल के पेपर को कर लेते हो, तो आपको पता चल जाएगा कि सिलेबस में कैसे कैसे चेंजेस आए हैं, क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है और लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है कैसे प्रश्न एग्जाम में आते हैं। और आपको आइडिया लगेगा तो आप डेफिनेटली एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस दे पाओगे, औरों से आप आगे रह पाओगे। इसके लिए देखिए पीजीटी इंग्लिश हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, जिसकी भी पेपर आपको चाहिए होगी, यहाँ से ईमेल आईडी आप मेरी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो, मेल लिख सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. आप अपने सब्जेक्ट का नाम जरूर मेंशन करें और कॉन्टैक्ट नंबर जरूर दें ताकि आपसे कॉन्टैक्ट बैक किया जा सके। मैसेज का रिप्लाई आपको अगर मिल जाता है तो फिर दिए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है। ओनली सेवेंटी रुपीज़ में ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे, जिस भी सब्जेक्ट का आप तैयारी कर रहे हो, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप एग्जाम में जा रहे हो उसके लिए। और आर्मी स्कूल के भी जो पेपर है वो भी मैं इंक्लूड कर दूंगा ताकि आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाओ, उसके भी पेपर आपको वहाँ पे इंक्लूडेड मिल जाएंगे। जो भी हो, टीजीटी, पीजीटी, जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं ना अभी तक भारत में, वो सारे पेपर मैं कोशिश करूंगा, चाहे वो राजस्थान की, ए, राजस्थान के सेकेंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के टीचर की रिक्रूटमेंट के जो पेपर हैं वो आपको मिल जाएंगे, यूपी के जो पेपर हुए हैं अभी तक वो आपको मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर बात यह है कि जो भी एग्ज़ाम अभी तक एज ऑफ नाउ में हुए हैं वो सारे पेपर आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे तैयारी के लिए। नीचे सिलेबस के लिए आपको कमेंट करना है। आपको जैसे किसी का पीजीटी केमिस्ट्री है तो वो पीजीटी केमिस्ट्री लिख दें, जिनका पीजीटी फिजिक्स है वो फिजिक्स लिख दें, जिनका पीजीटी मैथ्स है वो मैथ्स लिख दें, और जिनका प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल लिख दें। तो प्रिंसिपल के ऊपर या फिर पीजीटी केमिस्ट्री के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो सिलेबस का, देखिए यहाँ से आपको सिलेबस दिख रहा होगा, ये देखिए यहाँ पे पीजीटी फिजिक्स का सिलेबस आपको दिख रहा होगा, नीचे आओगे तो पीजीटी केमिस्ट्री का दिखेगा। तो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो मैं चाहता हूँ आपके लिए मैं तैयार कर दूँ ताकि आप इन टॉपिक को दीवार पे लिख के चिपका दो और एक एक टॉपिक को कम्प्लीटली जो है आप तैयारी करो ताकि आपका सिलेक्शन इस बार तो डेफिनेटली एग्ज़ाम में हो ही जाए। वीडियो अगर आपने यहाँ तक देख ली है तो नीचे आपको क्या लिखना है, नीचे कमेंट करके जय हिंद लिख देना है ताकि मुझे पता चल सके वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है, जिसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, अभी भी हूँ, ग्रेटफुल हूँ, थैंकफुल हूँ। आप लिखो कमेंट या नहीं, लेकिन आपसे गुजारिश है लिख ही दो, आपका कुछ बिगड़ेगा नहीं। लिख दोगे तो मुझे आइडिया लग जाएगा कि वीडियो आपने यहाँ तक देखी थी। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक साझा करें, शेयर करें, उन तक पहुँचाएँ ताकि वो भी जो है, जो जानकारी दी गई है, जो इन्फॉर्मेशन दी गई है, उन तक भी सही मीडियम में पहुंच पाए। व्हाट्सएप पे उनको आप ये वीडियो फॉरवर्ड कर सकते हो। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन दबा लीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारे साथ टेलीग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, जो कि आने वाले एग्जाम में जो भी पीडीएफ होते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वहाँ पे अवेलेबल कराया जाता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day. Thank you so much.